नमस्कार, मैं हूं शुभी और आप देख रहे हैं News4Nation. ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि हमारे देश में, हमारे राज्य में या हमारे क्षेत्र में ही कहीं भी महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। चाहे आप एक आम महिला हो या फिर एक ओहदा रखती हो, कोई भी कहीं भी किसी भी जगह सुरक्षित नहीं। अब तो हद उस वक्त पार हो गई जब वैशाली जिले में एक क्रिकेट कार्यक्रम का आयोजन किया गया और वहां पर वैशाली जिले की विधायिका pratima kumari मंच पर बैठी थी और मंच से नीचे एक युवक खड़ा होकर उनकी तरफ अश्लील हरकतें कर रहा था, अश्लील इशारे कर रहा था। हालांकि विधायिका ने हिम्मत जुटाई और उसे करारा थप्पड़ जड़ दिया। इसके अलावा वहां पर और क्या कुछ हुआ, क्या है पूरा मामला, आपको विस्तार में बताते हैं। राजापाकर के भलोई में आयोजित कार्यक्रम के दौरान क्षेत्रीय महिला विधायिका के साथ सरेआम छेड़खानी की गई। काफी देर से अश्लील इशारे कर रहा लपंट युवक मंच पर चढ़ गया। उसने छेड़ने की कोशिश की। महिला विधायक ने सरेआम करारा थप्पड़ जड़कर उसकी औकात बता दी। राजापाकर के भलोई में फैंसी क्रिकेट मैच का आयोजन किया गया था। मैच के उद्घाटन समारोह में वो आमंत्रित की गई थी। विधायिका pratima kumari ने बताया कि फैंसी मैच के कार्यक्रम में वह अपने क्षेत्र में पहुंची थी। भलोई में कार्यक्रम के मंच पर महुआ के विधायक मुकेश रोशन के साथ इलाके के कई लोग मौजूद थे। उन्होंने ध्यान दिया कि मंच पर लगातार एक युवक उन्हें अश्लील इशारे कर रहा है। इसके बाद उन्होंने नजर हटा ली, लेकिन बार-बार वह सामने से वही हरकत दोहरा रहा था। उसने हद पार करते हुए मंच पर आकर छेड़खानी की कोशिश की। दुत्कारने के बाद वह मंच से नीचे आकर खड़ा हो गया। उनके लिए मुझे गुस्से को सहन करना मुश्किल हो गया। मंच के नीचे पहुंचकर लंपट को करारा तमाचा जड़ दिया। दो दिन बीत जाने के बाद वाकया लोगों के सामने आया। विधायिका द्वारा थप्पड़ मारने की खबर जिले में चर्चा का विषय बन गई है। वहीं MLA pratima kumari ने इस महिलाओं के सम्मान और अस्मिता से जुड़ा मामला बताया। विधायिका ने कहा कि हरकत करने वाले युवक अपने क्षेत्र का ही है। उसकी हरकत समाज में महिलाओं के प्रति लोगों की सोच को दर्शाता है। सिस्टम पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि शराबबंदी बस नाम की है। स्थिति यह है कि महिलाओं को शाम में निकल पाना मुश्किल है। एसपी से मिलकर शिकायत भी करेंगे। विधायिका ने कहा कि घटना के बाद स्थानीय लोगों ने फोन कर जानकारी दी कि आरोपी चार बच्चों का पिता है, लेकिन मंद बुद्धि चार बच्चों का पिता नहीं होता। कुछ लोग अफसोस व निंदा करने की बजाय उल्टे हमें ही भला बुरा कह रहे हैं। लोगों ने उन्हें कहा कि विधायिका इसलिए नहीं बनाया गया कि लोग उनसे थप्पड़ खाए। विधायिका ने कहा कि इस घटना से कहीं ज्यादा दुख फोन करने वाले की सोच व मानसिकता को दर्शाता है। लोग आरोपी को मंदबुद्धि बताकर प्रकरण पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं।
तो आपको बता दें कि विधायिका ने अपनी हिम्मत जुटाकर उस युवक को करारा थप्पड़ जड़ा, लेकिन फिलहाल ये घटना उस इलाके में काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। लेकिन इन सब के बीच विडंबना ये है कि हमारे समाज के लोग हमेशा महिलाओं को ही गलत ठहराते हैं और यहाँ तक कि इस मामले में भी जो स्थानीय लोग हैं वो फोन करके इस बात की चर्चा विधायिका से कर रहे हैं कि वो युवक दरअसल मंदबुद्धि था और इसको लेकर प्रकरण को छुपाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि इसको लेकर विधायिका ने एसपी से कंप्लेन भी की है और साथ ही साथ मीडिया से मुखातिब होते हुए उन्होंने साफ कहा कि ये हमारी समाज की बड़ी ही दुर्व्यवस्था है कि महिलाएं शाम को बाहर तक नहीं निकल सकती, कहने को सिर्फ और सिर्फ शराबबंदी है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।